अस्सलाम वालेकुम एस्पायरेंट्स। एस्पायरेंट्स, आज का हमारा topic है is world peace possible. इस ऐसे के topic को हम Deconstruct करने वाले हैं, ठीक है। Deconstruct करने का मतलब ये होता है कि हमें पता चले कि एग्जामिनर जो है वो हमसे क्या चाह रहा है कि हम ऐसे में क्या बताएं, ठीक है। तो क्या बताएं का मतलब ये है कि हम इसकी आउटलाइन कैसे बनाएं। तो अगर आउटलाइन सही बनेगी तो हम उसको कहेंगे कि हमारे ऐसे में रिलेवेंस है, क्योंकि आप जो जो आपसे पूछा ही नहीं जा रहा वो आप बताएंगे तो वो इररिलेवेंट कहलाएगा, ठीक है। तो हम पहले अब देखने वाले हैं कि आउटलाइन कैसे बनाएंगे, फिर हम जो देखेंगे वो इंट्रोडक्शन कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले जब हमें topic मिलेगा, ये हमें topic मिला है is world peace possible, तो इसमें हमने ये आइडेंटिफाई करना है कि ये ऐसे का कौन सा टाइप है। इससे पहले Lecture में हम चारों टाइप डिस्कस कर चुके हैं, उनकी एग्जांपल डिस्कस कर चुके हैं और चारों टाइप्स हम डिफरेंशिएट कैसे करते हैं और आगे चल के एप्लीकेशन क्या है वो भी डिस्कस कर चुके हैं। अब सिर्फ जो है आहिस्ता आहिस्ता मैं हिंट दे के अगली वीडियोस में आपको बताता जाऊंगा कि किस तरह Deconstruct करना है। तो हमें ये आइडेंटिफाई करना है कि ये कौन सा टाइप है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आर्गुमेंटेटिव टाइप का जो ऐसे होता है उसकी क्लियर निशानी ये होती है कि एंड पे उसके क्वेश्चन मार्क होता है और स्टार्टिंग जो होती है वो हेल्पिंग वर्ब से होती है, ठीक है, जिसमें आपको ऑथर या तो अपना ओपिनियन दे देता है या तो आपसे एक डायरेक्ट क्वेश्चन कर लेता है जिसका जवाब या आप येस में देते हैं या आप नो में देते हैं। इस तरह के टॉपिक्स को हम कहते हैं आर्ग्यूमेंटेटिव एसे, जिसमें आपने आर्ग्यूमेंट करना होता है। तो आर्ग्यूमेंटेटिव एसे की क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं? आर्ग्यूमेंटेटिव एसे की रिक्वायरमेंट्स होती हैं कि आपके पास फैक्ट्स फिगर्स होने चाहिए, ठीक है, आपके पास स्टेटिस्टिक्स होने चाहिए, डेटा मौजूद होना चाहिए जिससे आप प्रूव कर सकें कि आपका स्टांस ठीक है, आपका ओपिनियन ठीक है। तो ये अगर आप topic चूज़ कर रहे हैं, अगर आर्ग्यूमेंटेटिव topic है तो आपके पास डेटा होना लाजमी है, सफिशेंट डेटा, और इसका जार्गन जो है मैटर करता है। बाकी तीनों ऐसे जितने भी हैं, expository essay हो गया आपका, डिस्क्रिप्टिव और नैरेटिव, उनमें आपको इवेंट्स बताने होते हैं, डिस्क्रिप्शन देनी होती है, तो जनरली आप उन्हीं को वैसे ही लेके चलते हैं, ज़रूरी नहीं है उसमें जार्गन, ज़रूरी नहीं है उसमें फैक्ट्स और फिगर्स। तो हमें पता चल गया ये topic जो है वो आर्ग्यूमेंटेटिव एसे है। अब आर्ग्यूमेंटेटिव एसे है पर हमें हम लिख रहे हैं CSS में ऐसे, ठीक है। तो CSS में ऐसे मैंने आपको बताया कि CSS के ऐसे की रिक्वायरमेंट है कि हमें चारों तरह के डिस्कोर्स प्रोड्यूस करने हैं, जिसमें हमारा डिस्क्रिप्टिव एलिमेंट भी आना चाहिए, जिसमें नैरेटिव एलिमेंट भी आना चाहिए, फिर हमारे पास जो है एक्सपोजिटरी एलिमेंट भी आना चाहिए, एक्सपोजिटरी के अलावा आर्ग्यूमेंटेटिव भी आना चाहिए। अब चूँकि ये जो है पोर्शन, ये जो topic है आर्ग्यूमेंटेटिव, तो हमारा ज़्यादा जो फोकस होगा वो आर्ग्यूमेंटेटिव की तरफ होगा। डिस्क्रिप्टिव का हम एक पैराग्राफ देंगे। नैरेटिव मैंने आपको बताया था कि नैरेटिव जो पैराग्राफ है वो ज़रूरी नहीं है कि हर ऐसे में आए, अगर आप इनकॉर्पोरेट कर लेते हैं तो बड़ी अच्छी बात है, ठीक है। तो यहाँ पे हम आगे देखते हैं एक्सपोजिटरी का हम दो पैराग्राफ यहाँ पे देंगे, दो मतलब सुपर स्ट्रक्चर देंगे। एक सुपर स्ट्रक्चर हमारा होगा चैलेंजेस का और दूसरा सुपर स्ट्रक्चर होगा हमारा वे फॉरवर्ड का। तो एक्सपोजिटरी का भी टच है यहाँ पे हम देंगे। चलें अब स्टार्ट करते हैं कि हमने टॉपिक को कैसे Deconstruct करना है। सबसे पहले मैंने आपको बताया आ, पहले भी कि जब भी आप टॉपिक देखेंगे तो आप इस टॉपिक को तीन कैटेगरीज में डिवाइड करेंगे। तीन तरह के वर्ड होते हैं आपके पास। एक होते हैं डायरेक्टिव टर्म्स या उसको हम कहते हैं कंटेंट वर्ड्स, ओ सॉरी कमांड वर्ड्स। तो डायरेक्टिव वर्ड्स क्या होते हैं? वो वर्ड्स होते हैं एसे के टॉपिक में जो आपको डायरेक्ट बताते हैं कि करना क्या है। किसी में लिखा होता है डिस्कस, किसी में लिखा होता है एनालाइज, किसी में जो है वो हाउ लिखा होता है, ठीक है, या किसी में क्वेश्चन मार्क से एक हेल्पिंग वर्ब के थ्रू क्वेश्चन पूछा जाता है। तो हमारे पास यहाँ पे जो इज़ है वो काम कर रहा है हमारा <clears throat> डायरेक्टिव टर्म का, कमांड वर्ड का। हमें जो है इस क्वेश्चन का आंसर देना है, ये हमारी कमांड मिल गई हमें, ठीक है। अब आगे हमें फाइंड करने हैं कंटेंट वर्ड्स। नंबर दूसरी चीज़ है कंटेंट वर्ड्स। कंटेंट वर्ड ये होता है कि हमारा एसे का थीम क्या है, कंटेंट क्या है। जैसे हमारे पास थीम है एजुकेशन, थीम है हमारे पास हेल्थ, थीम है टेररिज्म, थीम इसके अलावा climate change, water crisis, energy crisis, ये सारे हमारे पास थीम्स हैं। तो यहाँ पे हमारे थीम जो है वर्ड वो है वर्ल्ड पीस। अब वर्ल्ड पीस जो है बहुत एक वाइड स्कोप का टॉपिक है जहाँ पे हम हज़ार तरह की चीज़ें बता सकते हैं वर्ल्ड पीस के बारे में। हिस्ट्री बता सकते हैं, फ्यूचर बता सकते हैं, प्रोस्पेक्ट्स बता सकते हैं, चैलेंज बता सकते हैं। तो इसलिए तीसरी चीज़ एसे के टॉपिक में हमें ढूंढनी होती है जिसको हम कहते हैं पैरामीटर्स या लिमिटिंग वर्ड्स। पैरामीटर्स नंबर तीसरी चीज़ पैरामीटर्स या लिमिटिंग वर्ड्स। तो लिमिटिंग वर्ड्स क्या होते हैं? वो वर्ड्स जो आपके टॉपिक को लिमिट करें। अब यहाँ पे हमने आपको बताया कि हमारे कंटेंट की जो वसअत है वो बहुत ज़्यादा बड़ी है। इस स्कोप को कम करने के लिए हमारे पास यहाँ पे ऑथर ने जो है, एग्जामिनर ने जो है हमें लिमिटिंग वर्ड दे दिया कि पॉसिबिलिटी। तो उसने कहा जी येस या नो में आंसर दो। कमांड में, कमांड का मतलब ये है वर्ल्ड पीस के टॉपिक पे आपने बात करनी है, यानी कंटेंट वर्ड है, ठीक है, यही आपने थीम बैकग्राउंड पे चलाना है और आपने बताना क्या है, येस या नो, क्या चीज़ बतानी है, पॉसिबिलिटी। आपने पॉसिबिलिटी बतानी है कि क्या वर्ल्ड पीस की पॉसिबिलिटी है या नहीं है। अगर आप येस करते हैं तो भी हाउ होगा, अगर आप नो करते हैं तो भी हाउ, नहीं है तो कैसे, है तो कैसे, ठीक है। तो हम आगे अब Deconstruct आउटलाइन की तरफ जाते हैं कि हमने एक एसे के टॉपिक्स को ब्रेक कर लिया है यहाँ पे। अब हम देखते हैं कि आगे हम कैसे इसको डिवाइड करते हैं मज़ीद।
हमारे पास आउटलाइन है। अभी आउटलाइन में रिवायत के मुताबिक हमने पहले इंट्रोडक्शन देना है। इंट्रोडक्शन के बाद यहाँ पे हमने एक डेफिनेशन वाला पैराग्राफ दिया है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ऐसे की रिक्वायरमेंट है कि हमें हर एक टाइप का एलिमेंट डिस्कोर्स यहाँ पे प्रोड्यूस करना है। तो ये हमारा descriptive Essay का एलिमेंट है। हमने यहाँ पे डेफिनेशन बतानी है वर्ल्ड पीस की। अब आप सोचेंगे डेफिनेशन क्या हो सकती है वर्ल्ड पीस की, तो आप इसमें ये बात कर सकते हैं कि क्या जो वर्ल्ड पीस है वो सिर्फ एब्सेंस ऑफ वार है, जबकि एब्सेंस ऑफ वार को हम वर्ल्ड पीस नहीं कहते। ये बिल्कुल नोरो, नैरो स्कोप है। वर्ल्ड पीस कैसे कहते हैं? वर्ल्ड पीस कहते हैं हमारी ह्यूमन डिग्निटी को, हमारे ह्यूमन राइट्स को, ठीक है, हमारी जो है वो, अ, सेल्फ डिटर्मिनेशन को, हमारी जो है हेल्थ को, उसके अलावा, अ, जो हमारी मेंटल वेलबींग है उसको, इन सारे फैक्टर्स को जब मिलाएंगे और स्टेट की बात करें सोवरेनिटी को, ठीक है, इन सारे फैक्टर्स को मिलाएंगे तो हम कहेंगे कि जी वर्ल्ड पीस मौजूद है या नहीं है। एब्सेंस ऑफ वार को हम यहाँ पे वर्ल्ड पीस नहीं कहते। तो मीनिंग और स्कोप डिफाइन करना यहाँ पे लाजमी हो गया। तो हमारा डिस्क्रिप्टिव का डिस्कोर्स आ चुका है। उसके बाद हमें मेन हेडर जो हमारा आर्ग्यूमेंट था कि क्या जो है वर्ल्ड पीस पॉसिबल है या नहीं है, तो हम यहाँ पे प्रो में जा रहे हैं। हम देखते हैं कि क्या प्रोस्पेक्ट्स हैं जिससे हम ये प्रूव कर सकते हैं कि वर्ल्ड पीस पॉसिबल है। यहाँ पे आप सिंपल ये भी लिख सकते थे वर्ल्ड पीस इज़ पॉसिबल, ठीक है, आगे आप डबल डॉट लगा देते और उसके नीचे आप अपने मेन पॉइंट्स दे देते। तो पॉइंट्स यहाँ पे मैटर नहीं कर रहे अभी, हम, हम जो है कंटेंट की तरफ नहीं जा रहे, मैं आपको आउटलाइन बनाना सिखा रहा हूँ, ठीक है, जो अभी मेरे जहन में आ गए मैंने लिख दिए यहाँ पे। तो सबसे पहला आर्गुमेंट मैंने यहाँ पे किया है कि डेमोक्रेसी जो है वो दुनिया में ग्रो कर रही है, इससे वर्ल्ड पीस बढ़ेगा, क्योंकि डेमोक्रेसी जो है वो अथॉरिटेरियनिज्म को और आपका ऑटोक्रेसी को ख़त्म करती है, डिस्करेज करती है, जिससे क्या होता है मेजॉरिटी जो चाहती है वही होता है और मेजॉरिटी हमेशा अच्छा चाहती है, पीसफुल नेचर की होती है। पहला आर्ग्यूमेंट ये हो गया हमारा। दूसरा आर्ग्यूमेंट है कि इंटरनेशनलिज्म का स्पिरिट आजकल हम देख रहे हैं हर एक मुल्क में बढ़ता जा रहा है। चाइना जो है वो इकोनॉमिक इंटरनेशनलिज्म के थ्रू पूरी दुनिया को आपस में जोड़ रहा है, ठीक है। दूसरा हम देखें जापान जो है टेक्नोलॉजिकल अपनी एडवांसमेंट के थ्रू पूरी दुनिया को आपस में जोड़ रहा है, ठीक है, मिला रहा है। उसके बाद यूएसए जो है आपका वो पॉलिटिकल आपकी जो ग्लोबलाइजेशन है वो यूएसए करके खड़ा है, जिसमें आपका यूनाइटेड नेशन वहाँ पे हेडक्वार्टर है, आपका जो है, अ, दूसरे रीजनल उधर फोरम्स हैं जो पूरी दुनिया में ये आपके वर्क कर रहे हैं, ठीक है। तो इन सब के थ्रू, इन सारे स्पिरिट के थ्रू आपके ग्लोबलाइजेशन प्रमोट हो रही है। ग्लोबलाइजेशन जैसे ही प्रमोट होगी तो आप वर्ल्ड पीस के थ्रू तरफ जाएंगे।
चलें, अब है हमारे पास चौथा टॉपिक है, चौथा पॉइंट है हमारे पास interdependence of states in trade and foreign aid, ठीक है। स्टेट्स में आपस में इंटरडिपेंडेंस है, आपको पता है जब आपस में मामला जो है इस तरह के हों तो आपस में स्टेट्स अफोर्ड नहीं कर सकती कि वो एक दूसरे से लड़ें। अगर लड़ नहीं सकती इसका मतलब है वर्ल्ड पीस की तरफ जा रही हैं। फिर मेरे पास आर्ग्यूमेंट है कलेक्टिव सिक्योरिटी थ्रेट जो है, जैसे हमारे पास क्लाइमेट चेंज है, तो काफ़ी नेशंस ने रिकॉग्नाइज़ किया है कि जी क्लाइमेट चेंज जो है वो हमारे पास कलेक्टिव सिक्योरिटी थ्रेट है, इसके खिलाफ हमने सबके सबको मिल के चलना है और मिल के इसको ख़त्म करना है। तो कोई भी चीज़ कलेक्टिव हो रही है, इंटरनेशनल हो रही है, मिला के हो रही है, तो हम ये देख रहे हैं कि वर्ल्ड पीस प्रमोट हो रहा है। फिर हमारे पास एक और आर्ग्यूमेंट है कि जी स्टेट्स जो है वो नैरो नेशनलिज्म को एक्सटिंग्विश कर रही हैं, बाहर कर रही हैं, क्रॉस कर रही हैं, ठीक है, और जेनोफोबिक आइडियाज़ को भी ख़त्म कर रहे हैं। जेनोफोबिक आइडियाज़ कहते हैं लोनलीनेस को, कि जी तन्हाई हमें पसंद है, हमें जो है वो अपना कल्चर ग्रो करना है, हमें दूसरों के कल्चर से दूर रहना है, ठीक है। नैरो नेशनलिज्म कहते हैं, कैसे कहते हैं, जिसमें आप सिर्फ अपनी कौम को देखें और बाकी सारी कौम को हटा दें। हज़ारी कहें कि जी हज़ारी ही इंपॉर्टेंट है, बाकी सारे जो है वो हो गए। अब नेशनल इंटीग्रेशन नहीं बनती जब हमारे पास नैरो नेशनलिज्म होता है। जैसे पाकिस्तान में, ठीक है, सारी नेशंस में मिलकर कहती हैं कि जी पंजाब जो है लुट के खा गया है, ठीक है, सारों को के पी के पे शक होता है कि वो जो है अलग होना चाह रहा है, ठीक है, सारों को सिंध पे होता है कि वो जो है कभी एजुकेशन और हेल्थ डेवलप नहीं कर सका। तो एक दूसरे पे जो स्केप्टिक्स है ये सारे जो है नेशनल नैरो नेशनलिज्म प्रोड्यूस कर रहे हैं, इसमें इसलिए ये आपस में भी नहीं जुड़े और ये ग्लोबल सेंटर से यानी दुनिया से भी नहीं जुड़ रहे, इसलिए ये वर्ल्ड पीस में नहीं आ रहे। फिर मेरे पास सेवन्थ आर्ग्यूमेंट है जो कि वीक आर्ग्यूमेंट है, पर मैंने फिर भी लिख दिया यहाँ पे कि जी आजकल के जो स्पोर्ट्स ग्राउंड्स हैं वो आजकल के न्यू बैटल ग्राउंड्स हैं। पहले जो है लोग जो है नेशंस जो हैं अपनी ग्लोरी क्लेम करती थी जो बैटल ग्राउंड में जीत जाता था। अब उन्होंने अल्टरनेट ढूंढ लिया है, अब स्पोर्ट्स ग्राउंड में वो अपनी ग्लोरी प्रोड्यूस करते हैं, वो साबित करते हैं कि हमारी नेशन ऊपर है, ठीक है। हर तरह का जो है यहाँ पे स्पोर्ट्स आ गई है, स्पोर्ट्स और ई स्पोर्ट्स, वर्चुअल गेमिंग भी होती है, फिजिकल गेमिंग भी होती है, तो इसके थ्रू नेशंस अपनी कंपटीशन प्रूव कर रही हैं। देन हमारे पास है रिड्यूसिंग ग्लोबल पावर्टी। देखें जी जब पावर्टी होगी तो हमारे पास सोशल जो है वो इलनेस और सोशल जितने भी हमारे पास फैक्टर्स हैं वो प्रोड्यूस होंगे, वो ख़राब होंगे, ठीक है। तो पावर्टी ख़त्म हो रही है, ये भी एक अच्छा एस्पेक्ट है जिससे हम ऑप्टिमिस्टिक ट्रेंड शो कर रहे हैं कि वर्ल्ड पीस की तरफ जा रहे हैं हम। फिर हमारे पास कोविड नाइन्टीन की जैसी बड़ी मुश्किलात ने हमें सारी स्टेट्स को पुश किया कोऑपरेशन के थ्रू और तरफ जो है और कोऑर्डिनेशन की तरफ। इसमें सबसे बड़ा एग्जाम्पल जो है वो मैं चाइना का देना चाहूँगा। चाइना की मेडिसिन जो है वो कभी भी दुनिया में फेमस नहीं थी, तो उनको एक मौका मिल गया पूरी दुनिया में अपनी मेडिसिन जो है वो कॉमन कराने का। उन्होंने फ्री में वैक्सीन बेचे हैं, फ्री में जो है वो अपनी बेड बेचे हैं, डॉक्टर दिए हैं, पता नहीं क्या क्या जो है वो अपने मास्क वगैरह दिए हैं। पूरी दुनिया को एक बिलीफ प्रोड्यूस कराया है कि जी हम जो है वो मेडिकल साइंसेज में ग्रो कर चुके हैं, अब हमारी मेडिकल साइंसेज में भी चीज़ें एक्सेप्ट करें। वेल, ये सारी चीज़ें मेरे आर्ग्यूमेंट्स थे कि जी हमारा जो वर्ल्ड पीस है वो पॉसिबल है। मैंने आपको बताया कि ये आर्ग्यूमेंटेटिव ऐसे है तो हमारा लार्ज पोर्शन जो है वो इसी तरफ जाएगा कि हमने आर्ग्यूमेंट्स देने हैं। तो मैंने यहाँ पे नाइन जो है वो पैराग्राफ, आप देख रहे हैं नाइन पैराग्राफ मैंने यहाँ पे प्रोड्यूस किए हैं आर्ग्यूमेंटेटिव के। एक हम अभी तक जो है डिस्क्रिप्टिव का प्रोड्यूस कर चुके हैं। अब मज़ीद आगे देखते हैं कि हम आगे क्या डाल सकते हैं इसमें। देन हमारे पास हैं चैलेंजेस और उसका वे फॉरवर्ड। अब जो चैलेंजेस और वे फॉरवर्ड है ये है स्ट्रक्चर आपका एक्सपोजिटरी का, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक एक्सपोजिटरी का तड़का लगा रहे हैं। पहले हमने डिस्क्रिप्टिव का तड़का लगाया है, उसके बाद हमने मेन जो हमारा फोकस था वो आर्ग्यूमेंटेटिव ऐसे था, चूँकि तो हमने आर्ग्यूमेंटेटिव के नौ पॉइंट्स बनाए। अब जो है वो हम ऐसे को कॉम्प्रिहेंसिव बैलेंस बनाने के लिए एक और पोर्शन यहाँ पे ऐड कर रहे हैं जो है एक्सपोजिटरी। तो चैलेंजेस जो है हम कौन से देख सकते हैं? एक हमारे पास पॉपुलिस्ट रिजीम्स जो हैं वो दुनिया में बढ़ती जा रही हैं, वो एंटी ग्लोबलाइजेशन की तरफ जा रही हैं। ज़ाहिर है एंटी ग्लोबलाइजेशन की तरफ जाएंगी तो वर्ल्ड पीस डिस्टर्ब होगा, ठीक है। जिसमें हम इंडिया की एग्जांपल दे सकते हैं, हंगरी के एग्जांपल दे सकते हैं, फ्रांस की दे सकते हैं, इटली की दे सकते हैं, यूएसए की इटसेल्फ दे सकते हैं। तो पॉपुलर रिजीम जो है हर जगह ग्रो कर रही हैं, जो नेशनल लाइंस पे लोगों को खींच रही हैं और इंटरनेशनलिज्म से दूर कर रही हैं। मेन दूसरा हमारे पास चैलेंज है टेररिज्म। टेररिज्म से क्या होता है कि लो नेशन जो है एक दूसरे पे शक करना शुरू हो जाती हैं, आपस में लड़ती हैं और वर्ल्ड पीस डिस्टर्ब होता है। नंबर तीसरे नंबर पे हमारे पास बर्जियोनिंग इस्लामोफोबिया, बढ़ता हुआ इस्लामोफोबिया। तो इस्लामोफोबिया से हमारे पास एक अगेंस्ट में क्या प्रोड्यूस हो रहा है, वेस्ट फोबिया। हम वेस्ट वालों से डर रहे हैं, वेस्ट वाले जो है इस, इस्लाम से यानी मुस्लिम वर्ल्ड से डर रहे हैं। तो वेस्ट फोबिया और इस्लामोफोबिया दोनों जो है एक दूसरे से डर प्रोड्यूस कर रहा है, जेनोफोबिया प्रोड्यूस कर रहा है, जिसकी वजह से हमारा वर्ल्ड पीस डिस्टर्ब हो रहा है। चैलेंजेस आ गए। अब चैलेंजेस में हमारे पास, चैलेंजेस के बाद हमारे पास वे फॉरवर्ड है। वे फॉरवर्ड क्या क्या है हमारे पास कि हमें जो है पीस को प्लान करना चाहिए। जैसे एक जंग को प्लान किया जाता है कि हमने कब, कहाँ, कैसे, क्यों लड़ना है, तो इसी तरह पीस को, अमन को कायम करना चाहिए और कंटिजेंसी प्लान्स बनाने चाहिए कि जी इमरजेंसी आ जाए, आपस में जो है मुल्क लड़ पड़े तो हमने क्या करना है।
उसके बाद हमारे पास है इगालिटेरियन वर्ल्ड ऑर्डर होना चाहिए, ठीक है। इगालिटेरियन यानी इक्वल वर्ल्ड ऑर्डर, कोई जो है आपका कहीं पे वीटो पावर नहीं होना चाहिए, जिस तरह यूनाइटेड नेशन में है वीटो पावर नहीं होना चाहिए। आपका आईसीजे जो है उसमें जो है आपके पास पावर्स होनी चाहिए और उसमें जो है सब बराबर होने चाहिए, किसी का इन्फ्लुएंस नहीं होना चाहिए। इस तरह बाकी जगहों पे भी, बाकी फोरम्स पे भी। नंबर थर्ड और हमारा लास्ट आर्ग्यूमेंट है कि यूनाइटेड नेशन को एम्पावर करना चाहिए, इसका जो है वो रेजोल्यूशंस को बाइंडिंग बनाना चाहिए है ताकि सब जो है इस पर माने, ठीक है। ये फैसला दे देता है पर कोई कंट्री जो है इस पर राज़ी नहीं होता क्योंकि ये इसके डिसीजन जो है वो बाइंडिंग नहीं है। इसके बाद हमारे पास है जी रिवायती कंक्लूजन। तो इस तरह हमने बना ली है कॉम्प्रीहेंसिव आउटलाइन जिसमें हर तरह का एलिमेंट है, ठीक है। अब हम इससे, इस आउटलाइन के थ्रू इंट्रोडक्शन कैसे प्रोड्यूस करेंगे हम ये देखेंगे। तो हमारे पास जो है हम्म, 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 बढ़ते हैं इंट्रोडक्शन की तरफ। जी, इंट्रोडक्शन में जो है वो काफ़ी सारी अकेडमीज़ ये कहती हैं या टीचर्स ये कहते हैं कि आपने एनेक्डोट से स्टार्ट करना है, आपने जो है फैक्ट्स और फिगर्स से स्टार्ट करना है, कोई स्टोरी दे के आपने स्टार्ट करना है, या आपने जो है कोई बहस छेड़ के या जनरलाइजेशन से स्पेसिफिकेशन की तरफ आना है, ठीक है। सारी चीज़ें अपनी जगह ठीक हैं, पर ये जो है इंग्लिश लिटरेचर का पेपर नहीं है, यहाँ पे इंग्लिश एसे का पेपर है। अगर आप इस तरफ जाएंगे तो आप क्या कर पाएंगे, आप मुश्किल से आठ दस एसे प्रोड्यूस कर पाएंगे अपने सीएसएस पूरी जर्नी में, ठीक है। और ये आठ दस एसे आपका स्कोप बिल्कुल नैरो कर देंगे, जिससे फेलियर स्ट्रेटजी, फेलियर के चांसेस बढ़ बढ़ जाएंगे। इससे अच्छा है आप फैक्ट्स फिगर्स की तरफ ना जाएं स्टार्टिंग में, आपने कोई जो है शोशा नहीं करना, आपने फ़िलहाल जो है प्री रिक्विजिट्स पूरी करने हैं, नीड्स पूरी करनी है, बाद में जो है वो ऐड करते रहेंगे जैसे जैसे स्किल्स ग्रो होंगे आगे चल के, तो जो है आप मज़ीद जो है इसको इन्हेंस कर देंगे। तो आपने इस अगर सिंपल स्ट्रेटजी की तरफ जाते हैं तो आप थर्टी एसेज आराम से प्रोड्यूस कर सकते हैं सीएसएस से पहले, और जिससे आपके चांसेस पास होने के बढ़ जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने सिंपल स्टार्ट लिया है मैंने कहा है कि it is true that world peace has remained an elusive dream in history. ये मानते हैं कि वर्ल्ड पीस जो है आज तक जो है वो एक इमेजिनरी और झूठा जो है ड्रीम रहा है हिस्ट्री में, जो कभी पूरा नहीं हो पाया। नेक्स्ट मैंने अपनी थीसिस दे दी। थीसिस स्टेटमेंट कैसे बनाते हैं अपनी, वो आपको मैं बताता हूँ। थीसिस स्टेटमेंट बनाते हैं, अगर आपका आर्ग्यूमेंटेटिव ऐसे है तो जो हमने आर्ग्यूमेंट्स का मेन पोर्शन है, मेन पोर्शन कौन सा था हमारा, हाउ वाला, कि जी पॉसिबिलिटीज़ क्या हैं, प्रोस्पेक्ट्स क्या हैं, और हमने उसमें नो पैराग्राफ दिए थे। तो वो जो है आपने उसकी दो तीन लाइनें इनकारपोरेट करनी है अपने थीसिस में, दो लाइनें समझ लें जो है आपने उस मेन पोर्शन में से निकालनी है, प्लस ठीक है आपने अपना स्टांस बता देना है कि जी हाँ या ना। तो देखिए मैंने क्या किया, अभी मैंने कहा है कि जी आज और इस दौर में, ठीक है, जब डेमोक्रेसी बढ़ रही है दुनिया में, ये हम आप ये आप देखें यहाँ पे हमारे आर्ग्यूमेंट्स क्या थे। आर्ग्यूमेंट्स हमारा पहला था डेमोक्रेसी, दूसरा था इंटरनेशनलिज्म, फिर इंटरडिपेंडेंस, कलेक्टिव सिक्योरिटी थ्रेट्स। अब आप देखें मैंने यहीं पे वही सेम थीसिस में लिखे हैं। मैंने जी लिखा है कि पहले जो है बढ़ती हुई डेमोक्रेसी दुनिया में और स्टेट जो है आपस में इंटरडिपेंडेंट हो रही हैं, नेशंस जो है वो इकट्ठे काम कर रही हैं इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन के अंडर। तो ये हमारे यहाँ तक हमारे पास क्या आ गया, यहाँ तक हमारे पास आ गया मेन पोर्शन जो हमारा आर्ग्यूमेंट का था। उसके हमने दो तीन लाइनें दे दी, तीन लाइनें वो दे दी। अब जो है आगे मज़ीद हम लिख रहे हैं अपना stance, certainly world peace is possible, कि जी हाँ वर्ल्ड पीस पॉसिबल है, हमने अपना स्टांस दे दिया। तो ये एक अच्छी जो है वो थीसिस स्टेटमेंट कहलाएगी। अच्छा, इस थीसिस स्टेटमेंट को अगर आपने और कॉम्प्रिहेंसिव बनाना है तो आप इसमें मज़ीद चैलेंजेस की भी एक लाइन दे दें और एक लाइन जो है वे फॉरवर्ड की दे दें। पर मैं अक्सर चैलेंजेस और वे फॉरवर्ड को इंक्लूड करना अच्छा नहीं समझता, क्योंकि ये बेसिक जो है हमारे पास आर्ग्यूमेंटेटिव ऐसे है, तो आर्ग्यूमेंटेटिव ऐसे का जो मेन पोर्शन है, आर्ग्यूमेंट्स जो हैं, आपने उसका मेजर पोर्शन रखना है और मेरे हिसाब से आपने अपना स्टांस आखिर में क्लियर वाज़ेह करना है। ये जो है हमारे पास थीसिस स्टेटमेंट बन गई। तो आपने स्टार्ट किया जनरलाइजेशन से, आपने एक जनरल लाइन बोल दी, उसके बाद अपने अपनी थीसिस जो है इसमें डाल दी। थीसिस कैसे आपने बनाई वो भी मैंने आपको बता दिया। उसके बाद आपने यहाँ पे अब जो मेन आपके आर्ग्यूमेंट थे, ठीक है, वो आपने आर्ग्यूमेंट सारे के सारे यहाँ पे लिख दिए। जो नो आर्ग्यूमेंट थे वही मैंने लाइन बाय लाइन लिखे हैं, ठीक है, कि जो है वो सॉफ्ट इमेज अपनी नेशंस बनाना चाह रही हैं, ठीक है। दूसरी मैंने एस्पेक्ट क्या लिखा है कि जी और कौन से एस्पेक्ट्स हैं उस पर जाने के लिए मैंने लिखा है moreover many aspects can be quoted here to illustrate the prospects of world peace. ठीक है, वर्ल्ड पीस के कौन से प्रोस्पेक्ट्स हैं? मैंने आपको दिखाया कि क्लाइमेट चेंज पे आ, सारी दुनिया रिकॉग्नाइज कर रही है कि कम्युनिटी का कलेक्टिव सिक्योरिटी थ्रेट है। दूसरा हमने कोविड नाइन्टीन के पॉइंट को छेड़ा था, ठीक है। तीसरा हमने स्पोर्ट्स के कंपटीशन को छेड़ा था। तो यहाँ पे उसके बाद मैंने ग्लिम्सेस दे दी आउटलाइन की, इसको कहते हैं ग्लिम्सेस ऑफ आउटलाइन। अच्छा, आपको हो सकता है कि पहले जो है ऐसी इस पहले लेक्चर में आपको सारी चीज़ें क्लियर ना हो, पर इसी जो है एक्सरसाइज को हम रिपीट करते रहेंगे तो आपको उम्मीद है पाँच छः वीडियोस के बाद ये चीज़ें समझ आना शुरू हो जाएंगी कि कैसे कैसे क्या पोर्शन देना होता है इंट्रोडक्शन में। ठीक है, प्रोसीजर सेम है हर किसी में, बस जो है वर्डिंग आपने खुद बनानी है। यहाँ पे मैंने आपको दिखाया कि आपने एक जनरल लाइन से शुरू करना है, उसके बाद जो है आपने थीसिस देनी है, थीसिस के बाद आपने जो है अपने मेन जो आपके आर्ग्यूमेंट्स हैं, जो आपका आर्ग्यूमेंटेटिव ऐसे है, उसके जो मेन ग्लिम्सेस हैं उसकी देने हैं आपने। ठीक है, इसको आप खींच भी सकते हैं, मैंने यहीं पे ख़त्म किया इसको, तीन पॉइंट्स लिखे हैं, तो नौ पॉइंट में से आप जो है पाँच पॉइंट्स इसमें लिख सकते हैं, पर हमने जो है इंट्रोडक्शन की लेंथ भी देखनी होती है, इसलिए जो है मैं कम लिखता हूँ इसमें आर्ग्यूमेंट्स। अच्छा, लेंथ कितनी होनी चाहिए इंट्रोडक्शन की? लेंथ होती है ten percent of the essay. CSS का एसे होता है पच्चीस सौ वर्ड्स का, पर हम मैक्सिमम मैक्सिमम एक आम बंदा, कॉमन बंदा अठारह सौ तक जा सकता है, इससे ऊपर नहीं जा सकता। तो अठारह सौ का टेन परसेंट निकालें तो एक सौ अस्सी वर्ड्स में आपने इंट्रोडक्शन पूरा करना है। जब आप इंट्रोडक्शन लिखें तो शुरू में आप जो है चेक कर लें कि आप इंट्रोडक्शन आपका बड़ा तो नहीं हो रहा, क्योंकि एग्जामिनर जो है असेसमेंट के टाइम पे असेसर जो होगा वो चेक करेगा कि यार इंट्रोडक्शन बड़ा तो नहीं हो गया। इंट्रोडक्शन बड़ा हो गया तो शायद वो थक थक जाए, एग्जॉस्ट हो जाए, और उसकी एक्सपेक्टेशन ये हो कि आगे लंबा ऐसे है, इस वजह से इंट्रोडक्शन बड़ा है, जबकि आखिर में खोल के देखें तो आपका ऐसे कम हो। चलें आगे बढ़ते हैं। हमने ग्लिम्सेस दे दी मैंने अपने उसकी, फिर हमने इसके बाद चैलेंजेस की ग्लिम्सेस दे दी। हमने जी बताया कि हाउ एवर हमारे पास और भी चैलेंजेस हैं। चैलेंजेस पे जाने के लिए मैंने एक जुमला यूज़ किया है कि जी जहाँ अपॉर्चुनिटीज़ होंगी वहाँ पे चैलेंजेस होंगे। तो यहाँ पे वर्ल्ड पीस का केस भी डिफरेंट नहीं है, यहाँ पे भी चैलेंजेस हैं। तो हमारे पास चैलेंजेस क्या हैं? राइज ऑफ पॉपुलिस्ट है, इस्लामोफोबिया है और टेररिज्म है। तीन मैंने यहाँ पे बता दिए। उसके बाद मैंने इसको कह दिया कि जी नहीं, इस तरह नहीं है, अगर हम वे फॉरवर्ड पे आ जाएं और इसको पीस को प्लान कर लें, इगालिटेरियन वर्ल्ड ऑर्डर को प्रमोट करें और यूनाइटेड नेशन को प्रोमो एम्पावर करें, तो जी the peace and serenity will prevail. हमारा जो वर्ल्ड पीस है वो ख्वाब हमारा पूरा हो जाएगा।
देन हमने इंट्रोडक्शन में लिखनी होती है एक कंक्लूडिंग लाइन, जिस लाइन से हमारा स्टांस क्लियर हो रहा हो, ठीक है। आपने थीसिस में अपना स्टांस बता तो दिया है, पर फिर भी जब इंट्रोडक्शन ख़त्म कर रहा हो एग्जामिनर तो उसके असेसर, तो आपके जो स्टांस है उसके जहन में फिर से आ जाए कि हाँ ये इसका स्टांस था, अब आगे जो है मैं यही एक्सपेक्ट करूँगा। तो मैंने यहाँ पे क्या लिखा कि in this way war has turned out to be a profitable venture. अब जो है वार जो है प्रॉफिटेबल वेंचर नहीं रहा, इसलिए वर्ल्ड पीस जो है वो सर्टेन है, वो पॉसिबल है और पक्का है, ठीक है। तो एक दफ़ा मैं दोबारा आपको बता देता हूँ कि हमने क्या-क्या चीज़ें ऐड की हैं। इंट्रोडक्शन में हमने एक फर्स्ट जनरल लाइन लिखी थी। जनरल लाइन के बाद हमने थीसिस लिखा। थीसिस कैसे बनाया वो मैंने आपको बता दिया। थीसिस के बाद हमने आर्ग्यूमेंट्स की जो है वो अपने मेन आर्ग्यूमेंट्स की ग्लिम्सेस दे दी। आर्ग्यूमेंट्स की हमने ग्लिम्सेस दे दी। आर्ग्यूमेंट्स के बाद हमने चैलेंजेस की ग्लिम्सेस दे दी। चैलेंजेस के बाद वे फॉरवर्ड के हमने तीन जो है वो तीनों बता दिए, उसकी ग्लिम्सेस दे दी। उसके बाद एक हमने कंक्लूडिंग सेंटेंस लिखा जिससे हमारा स्टांस क्लियर हो गया। इस तरह से इंट्रोडक्शन बनाते रहेंगे आगे भी। तो ये एक जो है कॉम्प्रिहेंसिव और सबसे स्मार्टेस्ट और अच्छा तरीका है, सिंपलेस्ट, जो आपको कभी भी फेल नहीं करेगा और कभी भी आपको ज़्यादा टाइम नहीं लेगा। आपने क्योंकि सिंपल चीज़ें हैं, आपने स्टार्ट पकड़ा और आप आखिर तक करते जाएंगे, क्योंकि आपने आउटलाइन बना ली है तो आपका मेजर पोर्शन इंट्रोडक्शन का हो गया है। तो ये आप कंफर्म कर सकते हैं, जो भी आपके टीचर्स नज़दीक हों उनसे कंफर्म कर लें कि क्या हम इस तरह बना सकते हैं, तो आपको हर जगह से पता चलेगा कि ये एक वैलिड और सबसे बेहतरीन और सिंपलेस्ट तरीका है। तो आप जो है उन टीचर्स के पास जो है उनके तरीके पे ना जाएं कि जी हमने बड़ा बढ़ा चढ़ा के लिखना है और बड़े जो है शान शौकत से उसको ऐसे को स्टार्ट करना है, वरना जो है वो अगले पे इंप्रेशन नहीं जाएगा। मैं तो कहता हूँ अगर आपने अच्छा इंप्रेशन शुरू में बनाया ना बहुत अच्छा, और उस पर आप आगे जो है कंटिन्यू नहीं कर पा रहे, तो एग्जामिनर को यकीन हो जाएगा कि ये जो आपकी लाइनें थीं वो एक रट्टा थी और आप जो है फेल हो जाएंगे। तो आप शुरू से ही ओरिजिनलिटी अपनी लेके चलें और एंड तक आप ओरिजिनल रहें, ठीक है। आपको फेक फेक अप्रोच रखने की ज़रूरत नहीं है। और वैसे भी आप जब जो है अच्छे एसेस प्रोड्यूस करना शुरू हो जाएंगे तब आप दोबारा से आप जा सकते हैं उन्हीं एसेस पे, आप उनकी जो है अच्छे से मटीरियलाइज़ कर सकते हैं अपने जो है एनेक्डोट्स को और जो भी आपने अटैच करने हैं। Thank you students, next lecture में मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज़।